Hello guys, welcome back on my YouTube channel Learn with Fun Biology. So guys, I hope कि आप सबको पता होगा कि मैं अब डेली लाइव सेशन लेती हूँ for NEET aspirants at 3 PM। तो हर दोपहर 3 बजे हम एक ना एक चैप्टर डिस्कस करते हैं। बेसिकली मैंने अभी तक living world biological classification complete करा दिया है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप देख सकते हो। मेरा मेन मोटो ये है कि मैं आपको Revision करवा दूँ, सबसे पहली चीज़ based on NCERT, and second चीज़ हम डेली MCQ भी डिस्कस करते हैं। बट आज के लाइव सेशन में मैं, अ, MCQ डिस्कस करने वाली थी दो चैप्टर्स के, that is living world and biological classification. But due to some net problem एकदम से नेट चला गया मेरा और लाइव सेशन वहीं पर एंड हो गया। तो इसकी मैंने एक वीडियो बना दी है और इस वीडियो के अंदर हम सारे MCQs को डिस्कस करने वाले हैं। अब आपको क्या करना है, इसके लिए आपको अपनी कॉपी पर, अ, लिखने होंगे सारे आंसर्स जो कि आपको लगते हैं। तो उसके लिए जब आपके सामने क्वेश्चन आएगा तो आप उसको 2 मिनट के लिए पॉज करोगे और अपना आंसर कॉपी पर लिखोगे। और जब ये पूरा वीडियो खत्म हो जाएगा तो सबसे लास्ट में आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि आपके कितने क्वेश्चंस बिल्कुल ठीक निकले। ठीक है, तो I am waiting for your comment. So let's start with the first question, that is the, uh, find out the correct, correct match. तो आप वीडियो को पॉज करो और इसका आंसर लिखो। आपके हिसाब से करेक्ट मैच क्या है इसका। पेनिसिलिन फाइकोमाइसिटीज में आता है, ईस्ट बेसिडियोमाइसिटीज में आता है, पक्सीनिया फाइकोमाइसिटीज में आता है, या फिर एल्ब्यूगो फाइकोमाइसिटीज में आता है। So the right answer is the 4, that is the Albugo phycomycetes में आता है। ठीक है, second question is that find how many are belong to kingdom Monera. ये है चैप्टर Biological classification से क्वेश्चन। आपके सामने बहुत सारे, अ, पॉइंट्स दिए हुए हैं, जैसे कि diatoms, chrysophytes, desmids, mycoplasma, cyanobacteria, blue green algae, euglenoids, protozoans, slime moulds, Nostoc, Anabaena. तो आप अपने इसमें से काउंट करो कि ऑप्शन क्या होना चाहिए। 5 सही है इसमें से, या 8 सही है, 7 सही है, या 3 सही है। ठीक है, फाइंड आउट इसमें से कौन कौन से किंगडम Monera में आता है। एंड पॉज करो वीडियो को और आंसर लिखो अपनी कॉपी पर। मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। And answer is the first. ठीक है, uh, now third question is that bovine spongiform encephalopathy is caused by. तो अभी आपको पॉज करना है वीडियो को और अपना आंसर लिखो फटाक से। I hope आपने आंसर लिख लिया होगा। अभी मैं बताती हूँ इसका आंसर। इसका आंसर है प्रियॉन्स। ठीक है, प्रियॉन्स, अ, में जो मेन प्रियॉन्स होते हैं वो हमारे न्यूरोलॉजिकल, अ, इफेक्ट्स लाते हैं, जैसे कि, अ, ये जो एनसेफेलोपैथी है it is a neurological disorder, तो ये कॉज करता है mad cow disease in cattle. ठीक है, जिसका दूसरा नाम BSE या फिर बोवाइन स्पॉन्जीफॉर्म एनसेफेलोपैथी होता है। तो इसका आंसर था second. Now move to the next question, that is the incorrect for viroids. Viroids के लिए कौन सा इनकरेक्ट ऑप्शन है? अभी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। वीडियो को पॉज करना है, अपना आंसर कॉपी पर लिखना है और फिर इसका आंसर देखना है। तो अभी आप लोग बताओ इसका आंसर क्या होने वाला है, क्या हो सकता है? इनकरेक्ट पूछा है। Answer is the option third that have protein coat. Viroids के पास प्रोटीन नहीं होता है, प्रियॉन्स के पास प्रोटीन होता है और वायरस के पास प्रोटीन होता है, ठीक है। विरियॉइड्स जो है ये छोटा भाई है वायरस का। इसकी एक स्टोरी मैंने पूरी बनाई हुई थी, लाइव सेशन आपने अटेंड किया होगा तो आपने को ज़रूर पता होगा। Move to the next question, that is the bacterial viruses are usually, that means the bacteriophage जो होते हैं वो यूजली कैसे होते हैं? Single standard DNA, double standard DNA, single standard RNA और बोथ टू एंड थ्री। तो वीडियो को पॉज करो और अपना आंसर लिखो कॉपी पर, क्योंकि लास्ट में कमेंट सेक्शन में बताना है ना कि आपके किस कितने क्वेश्चंस बिल्कुल ठीक गए थे। सो, इसका आंसर है that is the final answer. बता दूं इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है second, that is the double standard DNA. Move to the next question, that is which one is a correct statement. तो आप बताओ इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। I hope ये सबको याद होगा, और याद नहीं है तो फिर एनसीईआरटी खोल के देखना, सारे एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है और ये जो सारे क्वेश्चन हैं ये मैंने कुछ खुद से फ्रेम किए हैं और कुछ previous year question है। तो अभी तक जितने भी क्वेश्चंस आप देख रहे हो ये सारे मेरे फ्रेम करे हुए हैं। और अभी आप इसका आंसर बताओ, पॉज करो वीडियो को, ठीक है। आंसर लिख लिया, फाइनल आंसर बताऊं, what is the right answer for this question? That is the name virus was given by DJ Ivanovsky in 1892. Move to the next question, that is the taxonomic unit phylum in the classification of animals is equivalent to which hierarchical level in classification of plants. इसमें क्वेश्चन में ये पूछा है इन्होंने कि एनिमल्स का जब हम क्लासिफिकेशन करते हैं तो उसमें हम फाइलम लिखते हैं, तो प्लांट में हम क्या लिखेंगे हायरार्किकल लेवल पर। और बहुत इजी सा है, ये भी बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, आप लोगों ने बहुत बार देखा भी होगा। तो अभी वीडियो को पॉज करो और अपना आंसर लिखो। आंसर है इसका, मैं बता दूं इसका आंसर, इसका आंसर है option three, that is the division. जैसे हम एनिमल्स के लिए यूज करते हैं फाइलम, वैसे हम प्लांट्स के लिए यूज करते हैं division. Move to the next question, that is the label of herbarium sheet does not carry information of. तो जो हर्बेरियम शीट्स हम बनाते हैं उसमें जो लेबल लगाते हैं, प्लांट लगाते हैं एक तो ड्राई और एक हम लेबल लगाते हैं, तो उस लेबल में क्या चीज़ नहीं होती है, क्या इंफॉर्मेशन नहीं होती है। बहुत इजी क्वेश्चन है, it is also NCERT based question. फटाफट से पॉज करो वीडियो, अपना आंसर लिखो कॉपी पर। So the answer is the option four. हम हाइट ऑफ प्लांट नहीं लिखते हैं हर्बेरियम शीट पे, जो लेबल लगाते हैं उस पर कभी हम हाइट लिखते हैं ना, हम तो सिर्फ date of collection, name of collector, local name, ये सब चीज़ें डालते हैं। Next question is the one of the most functions of the botanical garden is that. अब इन्होंने इसमें यह पूछा है जो बोटानिकल गार्डन होते हैं that is the taxonomical aids, तो उसके लिए बेस्ट चीज़ क्या है, उसका मोस्ट फंक्शन, इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है? तो आप भी वीडियो को पॉज करके आंसर लिख रहे हो, ठीक है, क्योंकि लास्ट में आंसर बताना है ना, बिल्कुल स्किप मत करना किसी भी क्वेश्चन को। So answer is the third, that is they allow ex situ conservation of germ plasm. ठीक है, ये एक्स सीटू कंजर्वेशन करवा, कंजर्वेशन करवा देते हैं जर्म प्लाज्म का। ठीक है, now move to the next question. I hope interesting हो रहा होगा ये सब, बहुत इजी क्वेश्चन है। That is the term species was coined by Aristotle, Linnaeus, John Ray या Engler. Tell me in the comment section the answer. Answer is the, पहले आप कॉपी पे लिखो, आप में से बहुत सारे लोग सिर्फ वीडियो देख रहे हो, मुझे पता है, आंसर नहीं लिख रहे हो, तो अपनी कॉपी पे आंसर भी लिखो, क्योंकि मैं सब कमेंट सेक्शन ज़रूर चेक करूँगी और जिसके सारे के सारे आंसर्स ठीक होंगे डेफिनेटली मैं उसको एक हार्ट वाला जो लव वाला आता है ना ऑप्शन, वो ज़रूर दूँगी। सो, इसका आंसर है option three, that is the John Ray. John Ray ने दी थी ये term species. Now move to the next question, that is which one of the following is not a correct statement. तो जब भी आप कोई भी क्वेश्चन पढ़ रहे हो उसमें अंडरलाइन कर लो कि क्या-क्या पूछा है। इन्होंने कहा है not a correct statement, इसमें करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है। सिंपल लिख सकते थे इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताओ, बट इन्होंने लिखा है not correct. तो आप लोग बताओ इसमें से क्या चीज़ not correct है फटाफट से। पहला वाला तो ठीक ही है, सेकेंड वाला भी ठीक ही है, थर्ड वाला भी ठीक है, फोर्थ वाला आंसर है, क्योंकि म्यूजियम में हम फोटोग्राफ्स नहीं रखते हैं, है ना। तो ये वाला आंसर ठीक हो गया। अभी I hope कि कोई भी चीटिंग नहीं कर रहा होगा, सब लोग खुद से ही लगा रहे होगे, ठीक है। चीटिंग करोगे तो अपने साथ करोगे, है ना। Next is the taxonomic hierarchy refers to. तो ये भी आपका बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। अगर आपने अच्छे से एनसीईआरटी पढ़ी होगी तो आप ये चारों ऑप्शंस पढ़ के बहुत ईजिली आंसर दे सकते हो उसका। Taxonomic hierarchies refers to, and the answer is the answer is the stepwise arrangement of all categories for classification of plants and animals. So taxonomic hierarchy में हम क्या करते हैं, stepwise arrangement करते हैं सारी कैटेगरीज का, है ना, तो उसको हम टैक्सोनॉमिक हायरार्की कहते हैं। इजी है ना, ये Living World से क्वेश्चन था, फर्स्ट चैप्टर जो है आपका 11th का। Move to the next question, that is the living organism can be unexceptionally distinguished from the non living things on the basis of their ability for. तो यहाँ पर उन्होंने पूछा है that what is the defining feature for the living world और जिसमें कोई एक्सेप्शन ना हो। अब हम बात करें रिप्रोडक्शन की, तो हाँ रिप्रोडक्शन में जो नॉन लिविंग होते हैं वो रिप्रोडक्शन तो नहीं करते हैं, बट बहुत सारे लिविंग होते हैं, जैसे कि बहुत सारे कपल्स होते हैं जो रिप्रोडक्शन नहीं कर पाते हैं, तो पहला वाला ऑप्शन तो नहीं होगा। Second is growth and movement, तो ग्रोथ लिविंग भी करते हैं, नॉन लिविंग भी करते हैं। अगर आपको कंफर्म नहीं है, अगर आपको क्लियर नहीं है, तो आप एनसीईआरटी में चेक कर सकते हो। The answer is the response to stimuli, ठीक है। Next question is the select the correct statement. आपको इसमें करेक्ट स्टेटमेंट को सेलेक्ट करना है, बहुत ईजी है।
पहला इन्होंने बोला है cholera, typhoid, tetanus are well known disease caused by the viruses, is that true? No, bacteria से होता है ये सब तो। नेक्स्ट है dinoflagellates, euglenoids and slime moulds are placed under kingdom Monera. No, इसको रखा गया है protista में, ठीक है। Monera के अंदर तो eubacteria, archaebacteria, mycoplasma and cyanobacteria आता है ना। Next question is the member, next point is the members of kingdom protista are primarily aquatic, या दैट्स राइट, ठीक है। तो ये था answer third. So guys I hope आप में से किसी ने भी चीटिंग नहीं हो की होगी, बिल्कुल भी, सबने अपने आंसर्स जो हैं कॉपी पे लिखे होंगे। अब ऑनेस्टली मुझे बताओ इन द कमेंट सेक्शन कि आप में से कितने लोगों के आंसर बिल्कुल ठीक हुए हैं, ठीक है। एंड गाइज मैं एक चीज़ और बोल देती हूँ कि रोज़ याद रखो, रिमाइंडर लगा लो अपने फ़ोन में कि तीन बजे मैं लाइव आने वाली हूँ। और बेसिक मेरा मोटो सिर्फ ये है कि आपका एन सी ई आर टी Revision कराना, MCQ डिस्कस कराना, क्योंकि यही दोनों चीज़ें हैं, ये दो मेन फैक्टर हैं जिससे आप NEET एग्जाम क्रैक कर सकते हो, क्योंकि एन सी ई आर टी को आप जितना पढ़ोगे उतना अच्छा है, ठीक है। तो पूरे दिन आप पढ़ाई करो, मैं आपको कभी भी डिस्टर्ब नहीं करूँगी, बट बेसिक तीन से चार आपके लिए टाइम है। आप लोग एन सी ई आर टी Revision के लिए लाइव आया करो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो मेरा जो लाइव सेशन होता है। उसके अलावा ये वीडियो भी ज़रूर शेयर करना। I know आप बहुत सारे लोग होंगे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप में सबके साथ ऐड होंगे, तो शेयर किया करो ये सारे वीडियोस भी। Till then bye bye, take care, मिलते हैं कल के लाइव सेशन में, that is on three.